नमस्कार, मैं हूं श्रेया और आप मेरे साथ देख रहे हैं Indian home D I Y. उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज का टॉपिक है गुडहल यानी hibiscus के फ्लावर्स हमारे सेहत और सुंदरता के लिए क्या-क्या काम आ सकते हैं। और इस वीडियो की रिक्वेस्ट करी थी क्षमता वडेल जी ने। अगर आपकी भी कोई रिक्वेस्ट है तो कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर बना के लेके आऊँगी। एक रिक्वेस्ट है, यदि आप प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट और लाइक ज़रूर कीजिएगा। और जिन्होंने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। गुड़हल का फूल पूरे भारत में सब जगह ऑलमोस्ट मिल जाता है और एक कई रंगों में मिलता है, गुलाबी, लाल, पीला, नीला, सफ़ेद, इस तरह के खूबसूरत रंगों में गुड़हल के फूल आपको आसानी से मिल जाएंगे। पौधा थोड़ा बड़ा होता है जो सात से आठ फुट तक हो जाता है और हर मौसम में ऑलमोस्ट आपको खूबसूरत फूल देते हैं। गुड़हल के फूल, पत्तियां और जड़ और छाल सभी काम आते हैं। गुड़हल के अंदर बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट का मतलब है जो आपके शरीर को स्वस्थ रखता है, यानी अगर गुड़हल का इस्तेमाल किया जाए तो मुख्य रूप से वो आठ तरह से आपको सुरक्षा कवच देता है। ये बात मैं कर रही हूँ सेहत की। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल की। इसकी अरोमा और एंटीऑक्सीडेंट आपके ब्लड प्रेशर को लो रखते हैं, यानी आपका स्ट्रेस लेवल कम कर देते हैं और नींद बहुत अच्छी देते हैं, यानी आपका हृदय हमेशा स्वस्थ रहता है, क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं और जो इसका स्ट्रेस रिलीविंग फैक्टर है वो आपके ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखता है। और इस वजह से आप अगर हाई बी पी से परेशान हैं तो प्लीज़ गुड़हल का सेवन चाय के रूप में स्टार्ट कीजिए और आश्चर्यजनक रूप से आप फ़ायदे देखेंगे। अगर आपको मीठा खाना बहुत पसंद है और कम पानी पीते हैं तो यकीन मानिए गुड़हल की चाय आपको वजन कम करने में बहुत ही ज़्यादा मदद देगी। चाहे आप आइस टी लें, चाहे हॉट टी लें, गुड़हल की चाय अगर आप लेते हैं तो ये आपके जो फैट सेल्स हैं, यानी खून के अंदर जो लेवल होता है फैट सेल्स बनने का, उसे आश्चर्यजनक रूप से रिड्यूस करती है और फ़ायदा आपके वेट लॉस में होता है। हमारा लीवर हमारा बहुत ध्यान रखता है, लेकिन अगर लीवर का आप ध्यान रखना चाहते हैं तो गुड़हल की चाय या गुड़हल का शरबत स्टार्ट कीजिए और अपने लीवर को तंदुरुस्त देखिए। यानी एंटीऑक्सीडेंट से पैक्ड और इसका जो पिगमेंट होता है आपके लीवर का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखता है। अगर आप एक चम्मच ताज़ा गुड़हल का रस एक चम्मच एलोवेरा जेल के साथ लेते हैं तो काफ़ी हद तक ये कैंसर को बनने से आपके शरीर में रोकता है, यानी इसके कंपाउंड ऐसे हैं जो कैंसर को ट्रिगर नहीं होने देते। अगर आपको यू टी आई यानी यूरिन इन्फेक्शन होता है तो गुड़हल की चाय उसके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इनफैक्ट गुड़हल का शरबत भी यू टी आई के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि बैक्टीरिया से फाइट करता है और उसे जड़ से ख़त्म कर देता है। और अब बात करते हैं कि इसको लेनी किस तरह से चाहिए। आप गुड़हल की पत्तियों को ताज़ा या सुखा के किसी भी रूप में काम कर ले सकते हैं। सबसे पहले जो तरीका हम देख रहे हैं, आप उसे बॉईल कर लें भगोने के अंदर और बस इस तरह छान के चाहे तो नींबू डाल दें या शहद मिला लें। दूसरा तरीका, साबुत गुड़हल का जो फूल है उसे ग्लास में डालें, ऊपर से पानी डाल दें ठंडा या गर्म, और थोड़ी देर के लिए उसे छोड़ दें और उसके बाद हाथ से फूल को क्रश करके उसका रस निकाल लें और आपका ठंडा गुड़हल का शरबत तैयार है। चाहे तो आप इसमें शहद मिला सकते हैं। आप चाहें तो गुड़हल के इस तरह से आ, गर्म पानी में डाल के साबुत फूल को कम से कम तीन फूल और नींबू निचोड़ लीजिए, या चाहें तो आप गुड़हल को सुखा के उसका पाउडर बना के अपने खुद के टी बैग बनाइए और जब मन आए इस तरह से फाड़ के डाल दीजिए और आपके गुड़हल की चाय तैयार है। पूरे दिन में तीन कप से ज़्यादा गुड़हल की चाय आपको नहीं पीनी चाहिए। अगर आप प्रेगनेंसी की तरफ जा रहे हैं तो गुड़हल बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि एस्ट्रोजन लेवल को ये डिस्टर्ब करता है। हाँ, पर अगर आपको हैवी ब्लीडिंग है या किसी वजह से आपकी एक्सेस ब्लीडिंग होती है तो गुड़हल की चाय मिरेकल का काम करेगी और आपकी हैवी ब्लीडिंग को बिल्कुल नॉर्मल कर देती है। अगर आपके हार्मोनल इम्बैलेंस से थायराइड की प्रॉब्लम है तो गुड़हल की चाय आपके लिए मिरेकल का काम करेगी, आपके हार्मोन को बैलेंस करती है। तो अब चलिए बात कर लेते हैं कि अभी तो हमने देखा सेहत के लिए गुड़हल की चाय जो है किस तरह से लेनी चाहिए, और अब देख लेते हैं खूबसूरती, स्किन और हेयर के लिए जो गुड़हल किस तरह से काम में लिया जाए। अगर ये जो मैंने आपसे अभी चाय डिस्कस करी थी, इससे आप हेयर वॉश करते हैं तो धीरे-धीरे आपके हेयर्स का कलर इस तरह का हो सकता है। अगर आप बालों के लिए तेल बना रहे हैं तो एलोवेरा यानी धृत कुमारी का गुदा, साथ में सूरजमुखी का तेल और इन दोनों के कॉम्बिनेशन के साथ आंवला। आपको बस करना क्या है कि सूरजमुखी के तेल के अंदर आंवला और जो धृत कुमारी है इसका पेस्ट बना लें और साथ ही इसमें गुड़हल के आठ से दस फूल डाल दीजिए और चार से पाँच हरी पत्तियां डाल दीजिए और आपका गंजेपन के इलाज के लिए बेहतरीन तेल बन के तैयार हो जाएगा। मैं जल्दी इस पे वीडियो ले आऊँगी, तो अगर पर आप चाहें तो इस तरह से अपना खुद का घर पे तेल बना सकते हैं। यानी जो गुड़हल की पत्तियां हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा काम में, अगर गंजेपन की शिकायत हो तो इनफैक्ट आप उसे घस के पेस्ट जैसे भी लगाएंगे तो बहुत फ़ायदेमंद है।
क्षमता जी ने मुझसे कहा कि उनके यहाँ पे बहुत गुड़हल के फूल लगते हैं, तो बस क्षमता जी वेस्ट नहीं करना है। गुड़हल के पेड़ के नीचे या पौधा है तो उसके नीचे सूती कपड़ा बांध दीजिए और फूलों को अपने आप झड़ने दीजिए। अच्छे से पेस्ट बनाएं और सॉरी पाउडर बनाएं और अब देखते हैं यूज़ कैसे करना है। अगर आप बालों में बरगंडी या मैरून रंग चाहते हैं तो hibiscus यानी गुड़हल के फूलों का पाउडर और बीट रूट का पाउडर बराबर मात्रा में लें, उबालें, ठंडा होने पे इसमें हीना भिगो दें। बारह घंटे बाद आप अप्लाई करें और खूबसूरत मैरून और बरगंडी कलर आपके बालों का आएगा। जब तक बालों का वो टोन आए तब तक आप लगातार अप्लाई करें। ये सफ़ेद बालों पे भी काम करेगा। अब दूसरा तरीका देख लेते हैं कि अगर किसी वजह से जो है बाल झड़ रहे हैं और बालों की ग्रोथ अच्छी नहीं है, बाल प्री मैच्योर सफ़ेद होने लगे हैं, तो बस आपको करना क्या है, आंवले को और गुड़हल को एक साथ गर्म पानी में हल्का सा भिगोएं। लोहे की कढ़ाई में भिगोएं तो बहुत अच्छा, नहीं तो नॉर्मल बर्तन में भिगोएं। पेस्ट बनाएं, लगाते समय उसमें आप चाहें तो कैस्टर ऑयल मिला दीजिए, चाहे दही मिलाएं या एलोवेरा मिलाएं, और शानदार आपके बालों का हेयर मास्क बनके तैयार हो जाएगा, जिससे बाल लंबे होते हैं। गुड़हल का जो मिक्स हर्ब ऑयल है उस पर आपको पता है क्षमता जी मैंने वीडियो डाला हुआ है, लेकिन सिर्फ गुड़हल के फूलों और पत्तियों से तेल मैं जल्दी ही आपके लिए बना के लेके आऊँगी, क्योंकि मेरे घर में भी बहुत गुड़हल के फूल हैं। अगर आप गुड़हल के ताज़ा फूलों का रोज़ चेहरे पे मसाज करते हैं तो चेहरे पे एक खूबसूरत पिंक ग्लो आता है। उम्मीद है गुड़हल के फूलों और पत्तियों का आज मैं आपके साथ में जो बेनिफिट शेयर कर पाई हूँ वो आपको कुछ ना कुछ नॉलेज आज ज़रूर देगा और आपके कुछ ना कुछ काम ज़रूर आएगा। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अपना ध्यान रखिए, सुंदर लगे और स्वस्थ रहें, और हाँ प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं जल्द मिलूंगी नए वीडियोस के साथ, तब तक टेक केयर, बाय।